नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संदीप दोस्तों हाजिर हूँ आपके सामने अपनी नई वीडियो के साथ। तो दोस्तों अभी मैंने कल सिंगरफ भस्म पे एक वीडियो डाली थी, तो बहुत सारे भाई ये कह रहे थे कि संदीप भाई क्या सच में सिंगरफ भस्म इतनी इफ़ेक्टिव होती है जितनी आप बता रहे हो? तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा, बिल्कुल सिंगरफ भस्म इतनी इफ़ेक्टिव होती है जितनी मैंने बताई है। मगर दोस्तों इसके साथ सबसे मेन शर्त जो हमारी सभी दवाइयों के साथ होती है, उनमें दूध, घी, दही, लस्सी, ये चार चीज़ें दोस्तों मैं ख़ास करके बताता हूँ <clears throat> कि इनका आपको ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करना, उसके साथ ही आपको ताज़े फल, हरी सब्जियाँ, इन चीज़ों का भी ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करना है। तो दोस्तों इन इसमें जो मेन खेल है वो आपकी डाइट का ही है, क्योंकि दोस्तों सिंगरफ का काम क्या है, आपके अंदर की दिक्कत को ख़त्म करना। जो आपको अंदर दिक्कत है उसे ख़त्म कर देगा सिंगरफ, ठीक। उसके बाद आपकी भूख बढ़ा देगा, आपकी पाचन शक्ति तेज़ कर देगा। मगर उसके बाद जो कहानी आती है दूध घी खाने की, तो दोस्तों दूध घी बहुत ही पावरफुल चीज़ है और इसे आप जितना ज़्यादा खाओगे उतना ज़्यादा ये आपके अंदर सेक्स पावर पैदा करेगा, उतना ज़्यादा आपके शरीर में ताकत आएगी। दोस्तों ये शारीरिक ताकत को भी बढ़ाएगा, खाली ये नहीं कि ये सेक्स पावर को बढ़ाएगा, ये शारीरिक ताकत को भी बढ़ाएगा। और सबसे मेन खेल दोस्तों दूध घी दही लस्सी का है। <clears throat> आपने एक गिलास ले लिया दोस्तों, गिलास एक ले लिया आपने, इतना बड़ा एक लीटर का गिलास ले लिया, डिब्बा ले लिया, तो उसमें आप जितना ज़्यादा दूध डालोगे उतना ज़्यादा उसका वजन होगा, उतना वो भारी होगा। तो उसी तरीके से दोस्तों आप अपने शरीर को जितनी ज़्यादा खुराक दोगे आपका शरीर उतना ज़्यादा ताकतवर होगा, उतनी ज़्यादा आपके अंदर सेक्स पावर होगी, उतनी ज़्यादा उत्तेजना बढ़ेगी। और दोस्तों एक चीज़ यहाँ पे मैं आपको और बता देता हूँ, जो आँख के दूध के चोए दे के सिंगरफ बनाई जाती है वो बहुत ज़्यादा पावरफुल और बहुत तेज़ी से काम करने वाली होती है। वो पहली दो चार खुराकों से ही अपना असर दिखाना स्टार्ट कर देती है और उसके साथ दोस्तों ये शरीर में खुश्की पैदा करती है और उसके साथ आपको दूध घी की ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो दोस्तों दूध घी का इसके साथ आप खास ध्यान रखें और इसे इस्तेमाल करें। ये दोस्तों हंड्रेड परसेंट इतनी ही इफ़ेक्टिव है जितनी मैंने बताई है। तो धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे किसी अगली वीडियो में। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।